दोस्तों स्वागत है आप सबका papa construction में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे UER 2 यानी कि अर्बन एक्सटेंशन रोड 2 के बारे में। ये लगभग 80 किलोमीटर का रिंग रोड प्रोजेक्ट है जो कि दिल्ली में थर्ड रिंग रोड होगा। ये रोड काफ़ी टाइम से पेंडिंग था। पहले डीडीए इस रोड को बनाना चाहती थी, फिर डीडीए ने एनएचएआई को ट्रांसफ़र कर दिया। इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों ये प्रोजेक्ट इतने टाइम से पेंडिंग है और इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है और कब तक ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा। साथ ही इसका रूट यानी कि दिल्ली में ये रिंग रोड किस किस एरिया से क्रॉस करेगी और इस प्रोजेक्ट से दिल्ली वालों को क्या फ़ायदा होगा, सब कुछ हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वीडियो, प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखना। एनसीआर यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन में रोड यानी कि हाईवे या फिर एक्सप्रेसवे के मेनली चार मेजर प्रोजेक्ट काफ़ी टाइम से पेंडिंग था। ये चारों प्रोजेक्ट इस प्रकार है। सबसे पहला है Dwarka expressway, दूसरा है UER 2, तीसरा है डीएनडी फ्लाईवे से केएमपी एक्सप्रेसवे का स्ट्रेच और चौथा है अक्षरधाम से सहारनपुर बाईपास। लेकिन UER 2 को छोड़कर बाकी के तीन प्रोजेक्ट में काम या तो स्टार्ट है या फिर स्टार्ट होने वाला है। जैसे Dwarka expressway अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, डीएनडी फ्लाईवे से केएमपी एक्सप्रेसवे का स्ट्रेच अब Delhi-Mumbai Expressway का पार्ट हो गया है और वर्तमान में अंडर कंस्ट्रक्शन है। साथ ही अक्षरधाम से सहारनपुर बाईपास का सेक्शन अब Delhi Dehradun Expressway का पार्ट हो गया है और इस सेक्शन में भी जल्द ही कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने वाला है। ये 12 लेन का एक्सप्रेसवे होगा। इन तीनों प्रोजेक्ट के बारे में मैं डिटेल वीडियो पहले ही बना चुका हूँ। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। UER 2 यानी कि अर्बन एक्सटेंशन रोड 2 80 किलोमीटर लंबा रिंग रोड प्रोजेक्ट है दिल्ली में। रिंग नहीं, ये सेमी रिंग रोड होगा क्योंकि ईस्ट दिल्ली का एरिया इस रिंग रोड से कनेक्ट नहीं होगा। ये रिंग रोड नरेला के पास अलीपुर में एन एच वन से स्टार्ट होकर बदरपुर के पास एन एच टू में एंड होगा। साथ ही इस रोड से N H ten, N H eight और एयरपोर्ट भी कनेक्ट होगा। ये रिंग रोड दिल्ली के मास्टर प्लान 2021 का पार्ट है। पहले इस रिंग रोड को डीडीए बनाने वाली थी, लेकिन 2017 में डीडीए ने इस प्रोजेक्ट को एनएचएआई को हैंड ओवर कर दिया। इस प्रोजेक्ट का एस्टिमेटेड बजट है 7,700 करोड़ और एनएचएआई इसके लिए 4,000 करोड़ रुपए डीडीए से डिमांड कर रही है। तो इस प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है, डीडीए 4,000 करोड़ रुपए एनएचएआई को नहीं देना चाहती है।
पहले प्लान किया गया था कि एनएचएआई इस रिंग रोड को बनाए और इस रिंग रोड को बनाने के बाद eastern and western peripheral expressway की तरह इस रोड पर भी टोल कलेक्ट करके रोड का खर्चा निकाला जाए। लेकिन इस रोड पर टोल कलेक्शन आसान नहीं है, इस रोड पर टोल बूथ सक्सेस नहीं होगा। तो इस रिंग रोड में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फंडिंग की और सेकेंड प्रॉब्लम है लैंड एक्विजिशन। ये रिंग रोड मुंडका, नजफगढ़, ढिचाऊ कला, कंझावाला जैसे भीड़भाड़ वाले एरिया से क्रॉस करेगा, जिसमें लैंड एक्वायर करना काफ़ी टफ वर्क है। साथ ही कुछ एरिया में इंक्रोचमेंट भी बड़ी प्रॉब्लम है। UER 2 काफ़ी टाइम से पेंडिंग है, फंडिंग के अलग-अलग ऑप्शन पर विचार किया जा रहा है, लेकिन मैं आपको एक सॉलिड सॉल्यूशन बताता हूँ और वो सॉल्यूशन है लैंड पार्सल का। डीडीए के पास काफ़ी ज़मीन है, तो डीडीए इस रोड के बदले एनएचएआई को ज़मीन देगी, फिर उस ज़मीन का कॉमर्शियल यूज करके एनएचएआई फंड जमा करेगी। इसी पर विचार हो रहा है और करीब 350 एकड़ ज़मीन डीडीए के द्वारा एनएचएआई को ट्रांसफ़र करने का प्लान है। वैसे भी इस रिंग रोड के बनने से रिंग रोड के आसपास के ज़मीन की वैल्यू बढ़ जाएगी और इसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा डीडीए को ही होगा। वैसे अभी तक ये फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट का ख्याल रखते हुए उम्मीद है कि एनएचएआई इस रिंग रोड का निर्माण जरूर करवाएगी। इस रिंग रोड का कंस्ट्रक्शन दो अलग-अलग फेज़ में किया जाएगा। फर्स्ट फेज़ में एन एच वन से एन एच एट तक लगभग 49 किलोमीटर के सेक्शन को कंप्लीट करने का प्लान है। इससे एन एच टेन और एयरपोर्ट भी कनेक्ट हो जाएगा। साथ ही Dwarka expressway भी UER 2 से कनेक्ट हो जाएगा, जबकि फेज़ 2 में एन एच एट से एन एच टू के सेक्शन को कंप्लीट किया जाएगा। इस रिंग रोड के बनने से दिल्ली में टोटल 3 रिंग रोड हो जाएगा। साथ ही north, west and south Delhi से एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी और अच्छी हो जाएगी। UER 2 से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगा उससे मैं आगे के वीडियोज़ में आपको रेगुलर अपडेट करता रहूँगा। इसीलिए अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपके पास इस रिंग रोड से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन है तो कमेंट करके बताइए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।